पति था पुलिस में, पत्नी निकली कातिल, अपने पहले प्रेमी का कत्ल किया उसने दूसरे प्रेमी के साथ मिलकर। राम राम, नमस्कार। एक ऐसी एक सच्ची घटना हमारे सामने निकल के आ रही है, जो कि राजस्थान के भरतपुर के बड़ोदरा से निकल कर आ रही है। यहाँ पे एक व्यक्ति होता है मलखान नाम का, जिसकी उम्र करीबन पचास साल होती है, जिसके बेटे होते हैं, बहुएँ होती हैं, पोते पोतियों से एक भरा पूरा संसार होता है, घर संसार होता है, जिसका एक पत्नी होती है, बहुत अच्छे से वो अपने घर में रहते हैं। लेकिन जो मलखान है, उसकी ज़िम्मेदारी जो होती है, वो खेतों पे काम करने की होती है और वो अपने खेतों पर लगातार काम करता है। ऐसे ही जब वो खेतों पर जाता रहता है तो उधर एक लड़की होती है पूजा, जिसका पति पुलिस में होता है और वो अपने घर पर अकेली रहती है। उसे एक बातें करने के लिए एक सच्चे, अच्छे प्रेमी की ज़रूरत थी। फिर वो जो लड़की पूजा होती है, वो दूध लेने के लिए एक डेयरी पर जाती है, जहाँ पर मलखान अपना दूध देने के लिए जाता है डेयरी पर। वहीं से वह दूध लेकर आती है और जब वे वहाँ से वापस आते हैं तो दोनों साथ में बातें करते आते हैं और बातों ही बातों में एक दूसरे में ऐसी नज़दीकियाँ बढ़ जाती हैं कि एक दूसरे के प्रेम में वो गिरफ़्तार हो जाते हैं और एक दूसरे से वो प्यार करने लगते हैं। समय निकलता रहता है। वो लड़की जो है पूजा, वो मलखान से बार बार मिलती है और जब उनको समय मिलता है तो एकांत में समय व्यतीत करते हैं और फ़ोन पर वो घंटों तक बातें करते रहते हैं। समय निकल जाता है। फिर एक दिन उस लड़की का पूजा का पेपर होता है रीट का। जब वो रीट का एग्ज़ाम देने के लिए गाँव से बाहर जाती रहती है, तभी उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है, जो कि गाँव का था। वो उसके साथ जाता है और जब वो लोग जाते हुए बातें करते जाते हैं, उधर उन दोनों का एग्ज़ाम एक साथ ख़त्म होता है क्योंकि वो लड़का भी रीट का ही एग्ज़ाम देने गया था। वापस जब आते हैं तो वो दोनों बातें करते हुए ही आते हैं और बातों ही बातों में एक दूसरे से नंबर एक्सचेंज कर देते हैं और फिर एक दूसरे से बातें करने लग जाते हैं। फिर पूजा उसके प्रेम में गिरफ़्तार हो जाती है। अब वो मलखान सिंह को भूल चुकी थी। फिर वो मलखान सिंह को फ़ोन करती है और कहती है, मेरा तुम्हारा साथ यहीं तक था, अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, अब मुझे किसी और से सच्चा प्यार हो गया है, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। इसी बात पर मलखान सिंह भड़क जाता है और भड़कने के बाद वो उससे ज़ोर से गाली गलौज करने लगता है फ़ोन पर। तो इस बात को सुनकर पूजा को बहुत गुस्सा आ जाता है। फिर वो अपने नए प्रेमी को लेकर जहाँ मलखान सिंह खेतों पर पानी लगा रहा था, क्योंकि उसका काम था, कुछ ऐसा मौसम था जब खेतों में पानी लगाने के लिए वो गया था तो सुबह आठ बजे जाता था। दिन में उसके परिवार वाले उसको खाना देने के लिए जाते थे, फिर वो शाम तक इंजन स्टार्ट कर कर पानी लगाता रहता था, शाम को वो घर आ जाता था। उस दिन जब पूजा और उसका दूसरा प्रेमी वहाँ पहुँच जाता है, फिर वो उसकी बहुत ज़्यादा ज़ोर से पिटाई करते हैं और पिटाई करते करते उसको पेड़ से बांधकर उसके घुटनों में डंडों से वार किया जाता है कि उसके घुटने बिल्कुल बुरी तरीके से छिल जाते हैं और लहू लुहान हो जाते हैं।
उसके बाद उनका मन तब भी नहीं भरता है, फिर उसे वो उतार के पेड़ से खींच कर ले जाकर रास्ते में डाल देते हैं और वहाँ से फरार हो जाते हैं। जब सारा दिन मलखान पानी लगाने के बाद शाम को घर नहीं आता है तो परिवार वाले चारों तरफ़ ढूंढ खकोर मचाते हैं और वो खेतों पर जाते हैं कि अभी तक हमारे बाबा वापस क्यों नहीं आए। जब उसके बच्चे और पत्नी बेटे बहू खेतों पर जाते हैं तो रास्ते में एक कच्चे दगड़े में जो कच्चा रास्ता था उसमें उसकी लाश पड़ी मिलती है। वहाँ पे उसको वो लेते हैं और फिर पुलिस को कॉल करते हैं क्योंकि वहाँ पे साफ़ दिख रहा था कि किसी ने इसकी मार मार के हत्या की हुई है। तो वहाँ पर पुलिस आती है मौके पर, सबको अपने कस्टडी में लेकर उसका पोस्टमार्टम कराती है। तो पता लगता है बहुत ज़्यादा वार करने से, पीटने से और गला घोटने से इसकी हत्या हुई है। उसके बाद फिर जो वो मलखान सिंह है उसके फ़ोन को लिया जाता है और फ़ोन की कॉल डिटेल निकाली जाती है। तो पता लगता है कि कोई लड़की है पूजा, जिससे इसकी घंटों बातें होती हैं। जैसे ही घंटों बातें होने पे बात आती है तो उस पूजा को पकड़ा जाता है और पूजा से पूछताछ की जाती है। तो वो कुछ दबी सी आवाज़ में थोड़े बहुत कुछ बातें बताती है तो पुलिस का शक और भी गहरा हो जाता है। फिर पुलिस उससे सख्ती से पूछताछ करती है तो वो सारी बातें एकदम से उगल देती है और वो बताती है कि ये मेरा पहला प्रेमी था, अब मुझे नया प्रेमी मिल गया था क्योंकि मेरे पति की जॉब जो थी पुलिस में थी, मैं घर पर तन्हा अकेली रहती थी, अब तो मुझे बच्चा भी है लेकिन कुछ समय पहले मुझे बच्चा भी नहीं था तो मुझे बात करने के लिए एक साथी चाहिए था, इसलिए मैंने मलखान सिंह से बातें की और उसके साथ मैं अकेले में भी मिलती थी, लेकिन अब मुझे नया प्रेमी मिल चुका था, इसलिए मैंने इसको जब यह बोला कि मैं तुम्हारे साथ अब नहीं रहूँगी तो इसने मुझे गालियाँ देना शुरू कर दी और ये चीज़ मुझसे हजम नहीं हुई और मुझे बहुत तेज़ गुस्सा आया और हम लोगों ने, मैंने और मेरे प्रेमी ने जाके इसको मौत के घाट उतार दिया। तो ये बयान पूजा की तरफ़ से आया। ऐसी घटनाएँ हमारे बीच में हो जाती हैं, इसमें किसका कसूर है? क्या उस पचास साल के मलखान सिंह का कसूर है या फिर उस पत्नी पूजा का कसूर है या फिर उस नए प्रेमी का है? जो भी आपको लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि इनको क्या सज़ा मिलनी चाहिए। और अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे कि हमें अच्छा लगे और हम नई नई ऐसी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ आपके सामने ला सकें। देखते रहिए तब तक क्राइम लहर। बहुत जल्द हाजिर होती हूँ आपके सामने ऐसी एक सच्ची और नई घटना के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।